Hi friends, welcome to my success team. मैं दीपक साहू आपके लिए छोटा सा सॉल्यूशन बोलोगे चाहे कुछ भी बोलो, एक छोटा सा जुगाड़ बोलोगे तो भी काम चलेगा आपका। इसमें क्या है कि मेरा जो मेन चीज़ क्या होता है कि इसमें मेरा जो सेलिंग का काम है, इसमें कई बार कई लड़कों का ज़रूरतमंद सामान, जैसे कुछ भी सामान चाहिए होता है तो बहुत सारे लोग इसकी मांग करते हैं। ये क्या है, बैटरी बूस्ट है ना, जिसमें हम लोग बैटरी बूस्ट करते हैं। तो एक्चुअली में हमारे पास अगर ये वाला अगर डीसी है, कुराड हो चाहे सनशाइन हो चाहे कोई भी फाइव एम्पियर का अगर डीसी है, तो आपको ये सब बैटरी बूस्ट करने के लिए अलग से इसको लेने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसी की टॉपिक में एक छोटा सा बना रहा हूँ, क्योंकि अभी तक तो लगभग लगभग सभी लोग जानते हैं कि इस वाले डीसी से ये बूस्ट हो जाता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जिनको इसमें बूस्ट कैसे करना है, वो लोग अभी भी ये भी रख करके इसी को यूज कर रहे हैं अभी, है ना। इसीलिए एक छोटा सा वीडियो है, बट जो जिसको पता नहीं है उसके लिए बहुत बढ़िया भी बन सकता है ये टॉपिक। तो इसको बूस्ट कैसे करना है मैं इसको आपको क्लियर करा दे रहा हूँ, ठीक है जी। देखिए, हमको सबसे पहले हमको सेट ऑन करने के लिए, मैं कितना पहले भी वीडियो में बना चुका हूँ कि सेट ऑन करने के लिए 4.2 का वोल्टेज रखना है और 3 एम्पियर में करंट रखना है, ठीक है। तो यही सेटअप में हमारा बैटरी बूस्ट होगा, ठीक है जी। कि हमारा कोई भी बैटरी अगर हमको बूस्ट करना है तो पत-, मतलब कुल मिला के पूरा जीरो रहता है। एग्जाम्पल ये देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ, चाहे कोई भी बैटरी हो, ठीक है। मैं किया plus two plus minus two minus, देखो मीटर में ध्यान दीजिए, इसमें बिल्कुल ही वोल्टेज करंट वोल्टेज नहीं है, ठीक है। इसको भी देख लेता हूँ, ये देखिए ये भी पूरा जीरो के जीरो है। इसको भी बूस्ट करने की ज़रूरत है। तो हमको अलग से बूस्ट करने के लिए अलग से वो लेने की ज़रूरत नहीं है हमको कि उसी से बूस्टिंग होगा, ऐसा नहीं। ये डीसी से भी यूज कर सकते हैं आप लोग। ये देखिए ये वाला बैटरी है, इसमें है 3.98, ये इसके अंदर में करंट वोल्टेज प्रॉपर है, ये बूस्ट करने लायक नहीं है, ये ऑटोमेटिक सेट में चार्जिंग रिकवर कर लेगा। लेकिन ये पूरा जीरो कंडीशन में हमको हमारा कोई भी सेट रिकवर नहीं कर पाता, कर भी पाता है तो बहुत लंबे टाइम में करता है। तो उसके लिए क्या है कि हमको बूस्टिंग करना पड़ता है, ठीक है। उसमें क्या है, हम इसी का सहारा लेते हैं। तो हमको इसके सहारा ना लेकर के हमको ये डीसी का सहारा कैसे लेना है, इसीलिए इसी टॉपिक में बनाया हूँ। और बहुत जो लोग जानते हैं उनके लिए तो ये छोटा ही टॉपिक है, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं जानते, ये ऑलरेडी है उसके बावजूद भी सब लोग इसका यूज बूस्टिंग में नहीं लेते हैं, तो उनके लिए ये छोटा सा टॉपिक के हिसाब से ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए इसको मैं आपको करके बता रहा हूँ कि कैसे कैसे बूस्टिंग करना है और कैसे रिएक्शन होगा इसका बैटरी बूस्ट करते समय, उसको मैं बता रहा हूँ। चलिए वेट कीजिए। देखिए सबसे पहले तो ये दोनों रेड और ब्लैक, ठीक है। रेड हमेशा प्लस रहता है और ब्लैक हमेशा माइनस रहता है। तो ये बैटरी के माइनस प्लस को ही ध्यान देना है, प्लस प्लस में रहेगा, माइनस माइनस में रहेगा। और यहाँ भी ध्यान, ध्यान दे दीजिएगा, 4.2 का वोल्टेज रहना चाहिए और 3 एम्पियर करंट रहना चाहिए। इसी में हमारा ये बूस्टिंग करेंगे। तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, प्लस टू प्लस और माइनस टू माइनस। एक मिनट, ठीक, ये देखो इस, इसमें फोकस करना ना, प्लस जो रेड वायर है वो प्लस में रहेगा और ब्लैक वायर वो माइनस में रहेगा। तो इस बैटरी के अनुसार से ये साइड प्लस है, ये माइनस है, ठीक है। तो ये हम रख दिए प्लस में और ये रख दिए माइनस में। डीसी में लेके ऑन ऑफ बटन दबाओ जी, इसमें का ये नीचे नीचे, हाँ देखो इसमें देखो नीचे का जो एम्पियर है ये कम होते जाएगा आपको, ये समथिंग 1500 के आसपास जाएगा। 1500 से ऊपर मत कीजिएगा कभी भी, लगभग लगभग 1500 के अंदर में ये बढ़िया बूस्टिंग के लायक हो जाता है। मतलब वो उठाने, कोई भी हैंडसेट में अगर चार्जिंग लगाते हो तो उस कंडीशन में ये उठा लेगा, ठीक है। ये स्टोर होते जा रहा है, थोड़ा स्टोर होने दीजिए। इधर नीचे भी एक बार दिखा दीजिए, प्लस टू प्लस लगा के रखा हूँ, माइनस टू माइनस, ठीक है। उसमें देखिए कि कम होते जा रहा है, ये समथिंग पंद्रह सोलह सौ आ गया, ये लगभग ये पंद्रह सौ के आसपास में ये बैटरी रिकवर करने के कंडीशन में आ गया है, ठीक है। अब एक, एक बैटरी और है, इसको भी मैं करके बता रहा हूँ। इसका जियो का क्या है, ये, ये प्लस है, ये माइनस है, ठीक है। तो रेड वायर हमारा किसमें रखना है
प्लस में,
और ब्लैक वायर ठीक है।
माइनस में।
तो मैं रख दिया माइनस में प्लस में रेड वायर और माइनस में ब्लैक वायर, उधर ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
ब्लैक वायर
ये देखो इसमें ऊपर वाला को ध्यान देना, इसमें क्या है कि 4.20 का वोल्टेज जो सेट करके रखा हूँ और ये जो बूस्ट कर रहा हूँ बैटरी को, तो उसमें कम शो कर रहा है। तो वो कम किस लिए शो कर रहा है, क्योंकि इसके अंदर में पूरा जीरो कंडीशन में है। वो जब तक 4.2 का वोल्टेज इसके अंदर में नहीं आ जाएगा तब तक वो करंट का जो परसेंटेज है उसको आगे नहीं बढ़ाएगा, ठीक है। इधर देखो, ये देखो, और उधर ध्यान दो, वो देखो 360 है, वो कम बढ़ते बढ़ते जा रहा है और नीचे वाला अभी स्टैंड है, ठीक है।
जी।
वो 4.2 जब तक नहीं होगा तब तक करंट आगे नहीं बढ़ेगा।
नहीं बढ़ेगा।
जब तक 4.2 उसमें पूरा फुल हो गया तो नीचे वाला फिर करंट इसके अंदर में आना शुरू हो जाएगा, इसके अंदर में स्टोर होना, ठीक है। तो कम होने दो। ये देखो 420 होने के बाद में नीचे का करंट अब बढ़ने लगा। अब नीचे का जो करंट है एम्पियर है उसको समथिंग 1500 के आसपास ला करके छोड़ दो। उसके बाद में ये आपका बैटरी चार्जिंग में लगाने के बाद में मतलब रिकवर कर देगा, मतलब चार्जिंग होने का कंडीशन में ला के रख देगा। ये 1500 से ज़्यादा भी नहीं करना है। और मेन चीज़ ध्यान देना है इसमें का कि प्लस प्लस में रहे और माइनस माइनस में रहे। और जो वोल्टेज बताया हूँ 4.2 का वोल्टेज रहना चाहिए और थ्री एम्पियर करंट रहना चाहिए, ठीक है। नीचे भी दिखाओ एक बार, दिखा दे, पकड़ के रखा हूँ इसको। उसके बाद वोल्टेज भी टेस्ट करके बता दूंगा कितना आ रहा है, कैसे आ रहा है उसको। इसमें अगर समझ भी नहीं आता आपको, कुछ ऊपर नीचे रहेगा तो उसमें कमेंट करके मेरे को बता भी देना कि समझ नहीं आएगा तो। और अगर समझ नहीं आता है तो ऐसे ही किसी बैटरी को लगा करके इसके अंदर में बूस्ट मत कीजिएगा। परफेक्टली पहले समझ जाइएगा कि क्या क्या कितना कितना करना है। 4.2 का वोल्टेज रहना चाहिए और 3 एम्पियर करंट रहना चाहिए। और चाहे ये डीसी हो चाहे कोई भी डीसी हो, 5 एम्पियर का अगर डीसी है तो हमको वो चीज़ इधर दिखा दो, वो चीज़ ज़रूरत नहीं है लेने का। हम कोई भी डीसी हो चाहे कोई भी ब्रांड का हो, 5 एम्पियर का रहना चाहिए। तो 5 एम्पियर में क्या होता है कि हमको ओनली 3 एम्पियर का करंट चाहिए। 4.2 वोल्ट में सेट करके 3 एम्पियर का करंट सेट कर दीजिए और बैटरी को समथिंग 1500 के आसपास करंट में बूस्टिंग इसमें ले लीजिए, फिर ये कंडीशन ओके हो जाएगा। ये लगभग लगभग हमारा बूस्ट होकर रेडी हो चुका। चाहे ये बैटरी भी करना है तो वैसे ही करना है आपको, प्लस प्लस में रखना है, माइनस माइनस में रखना है, चाहे कोई भी बैटरी, जितने भी मार्केट में बैटरी आते हैं उस उसको बूस्टिंग अगर करना है तो प्रोसेस यही रहेगा। बस अभी के जितना भी एंड्रॉयड फ़ोन हो, चाहे जियो फ़ोन हो, चाहे कोई भी हैंडसेट हो, उसमें बूस्टिंग का प्रोसेस यही रहेगा और अलग से दूसरे में बूस्ट करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए इसके इसके हल्का एक मिनट में वोल्टेज टेस्टिंग ले रहा हूँ, देख रहा हूँ वोल्टेज आ गया या कि नहीं आया।
ये देखिए, उस समय पहले जब चेक किया था स्टार्टिंग में तो ये ज़ीरो था इसमें, अभी थ्री पॉइंट कितना है, है ना, थ्री। और ये देखो, ये शुरू में जो हम लोग चेक कर रहे थे, जो पूरा पूरा डिस्चार्ज था, ये भी जैसे कि तैसे ही कंडीशन में है। अभी भी ये इसमें, इसके अंदर में करंट ले रहा है पूरा पूरा, बट स्टोर नहीं हो रहा है। एक मिनट इसमें बता दे रहा हूँ, ये बैटरी ख़राब का कंडीशन है। अगर ये लगाते समय कोई भी बैटरी अगर एम्पियर आगे नहीं बढ़ाता है तो समझ जाओ कि बैटरी डेड के कंडीशन में है। ये देखो, ये दिखा रहा है अभी, देखो इसको मैं पंद्रह सौ से कम में लेके छोड़ा था, ठीक है, तो फिर वो समथिंग दो हज़ार के आसपास आ चुका था। ये बैटरी सही नहीं है हमारा, लगभग दिखा भी देगा लेकिन ये काम नहीं आने वाला। और ये पूरा जीरो, सबसे शुरू में जब चेक कर रहा था मैं तो, तो ये वोल्टेज शो कर रहा था, फिर दोबारा चेक किया तो इसमें वोल्टेज ही कुछ शो नहीं कर रहा था। ये बैटरी का ही प्रॉब्लम है। ये देखो अभी उसमें पंद्रह दिखाने के बाद में यहाँ इनपुट आउटपुट कुछ नहीं बता रहा है, उसमें इनपुट दिखा रहा है, स्टोर जो ले रहा है उसमें का करंट, लेकिन इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। अदरवाइज मान लिया जाए कोई बैटरी अगर बूस्टिंग के लिए लेना है कुछ भी, इसको देख लेता हूँ, रुको एक मिनट, इसका वोल्टेज पहले ट्राई कर देता हूँ। कितना है सर? थ्री नाइन्टी सेवन, ये ऑलरेडी चार्जेबल है, ठीक है।
चार्ज ये
अब इसको इसमें भी देख लेते हैं क्या कंडीशन है। ये देखिए ऑलरेडी चार्जेबल है, तो इसमें कितना है फाइव हंड्रेड के लगभग समथिंग, क्योंकि ये इसके अंदर ऑलरेडी पूरा स्टोरेज है।
लगभग लगभग।
ये बैटरी मतलब अभी बैटरी है इसके अंदर में, पूरा जीरो नहीं हुआ है। ये स्टोरेज है, इसमें वोल्टेज प्रॉपरली दिखा रहा है। अगर कोई भी बैटरी जीरो जीरो वोल्टेज दिखाता है मीटर से, तो कोई भी आदमी उसको साइड कर देता है, या फिर वो वाला बूस्ट बूस्टिंग यूज करने के लिए फिर ढूंढता है कि ये वाला बूस्ट। मैं मेन चीज़ इसलिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों का ये पिक्चर आता था मेरे पास में, ये चाहिए बोल के, और उसको पूछता था कि आपके पास में कौन सा डीसी है, तो उनको पूछने के बाद पता चल रहा है कि कोई कुराट का रखा है, कोई सनशाइन का रखा है, कोई और दुनिया मैकेनिक वैकेनिक दुनिया भर की जितने कंपनी है सब कंपनी का अलग अलग हर आदमी अपने चॉइस के अनुसार से रखा हुआ है। तो उनको अगर पाँच एम्पियर का अगर डीसी रखा हुआ है तो उसको लेने की ज़रूरत है ही नहीं। इसमें बस यही थोड़ा ध्यान दे के करना है, उसमें भी करोगे तो उसमें भी ध्यान दे के करना है, इसमें भी करोगे तो इसमें भी ध्यान दे के करना है।
बस आपको यही याद रखना है कि किसमें माइनस माइनस में लगाना है और प्लस प्लस में लगाना है और वोल्टेज हमारा सेट रहेगा 4.2 और 3 एम्पियर का। ठीक है, इतना मैं आपको अगर कुछ समझ नहीं भी आता है तो पर भी मेरे को कमेंट करके आप छोड़ देना उसमें, जितना भी मेरे से बन पाएगा मैं हेल्प ज़रूर करूँगा। और सब लोगों का कमेंट यही रहता है कि वीडियो बहुत कम आता है आपका, तो मैं एक्चुअली मैं सही बता रहा हूँ, टाइम नहीं निकाल पाता हूँ। जब क्लास चलता है तो क्लास लंबा हो जाता है, क्लास में भी टाइम नहीं निकल पाता क्लास देने के चक्कर में, प्लस थोड़ा बहुत टाइम निकलता है तो शॉप का भी काम निपटाना पड़ता है, इसलिए मैं थोड़ा टाइम देने में दिक्कत हो जाता है मेरे को। तो पर भी नहीं लगेगा, बीच बीच में बीच बीच में मेरा वीडियो जाते जाएगा अगर आप लोगों का साथ रहा तो। ठीक है सर, थैंक यू.